जै हिंद दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल जी के जीनियस आई क्यू में आज के सेशन में हम दस क्वेश्चिन करने वाले हैं जो कि आपके एकजाम के पॉइंट ओफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है तो ज्यादा समय न लेते हुए आई एक क्वेश्चिन शुरू करते हैं और आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चिन है निमनलिखित में से किस नदी का उपगम भूमध्य रेखा के समीब से होता है और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसर है और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसर है और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसर है बी रोगवन्सकी तजी किस्तान नेक्स्ट क्वेश्चिन कर लेते हैं जंशेद्पुर शहर के नदियों के संगम पर बसा है A. दामोदर एवं स्वर्णरेखा B. स्वर्णरेखा एवं खर्ग कई C. दामोदर एवं बराकर D. दामोदर एवं खर्ग कई और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है B. स्वर्णरेखा एवं खर्ग कई Next question कर लेते हैं रेड रिवर लाल नदी के डेल्टा क्शेत्र में कौनसा नगर स्थित है A. वियंतियान B. सियोल C. हनोई D. हैंका और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है C. हनोई ठीक है दोस्तों ये बात आपको कमेंट सेक्सन में जरूर बतानी है कि आप 10 प्रशन में से कितने का सही उत्तर दे पाए है Next question कर लेते हैं कौनसा बंडगा यूरो पोर्ट के नाम से जाना जाता है A. हैंबर्ग B. लंदन C. रांट राडम D. लिस्बन और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है C. रांट राडम Next question कर लेते हैं निमनलिखित में से भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन है A. कंडग B. को सी C. ब्रहमपुत्र D. गंगा और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है C. ब्रहमपुत्र Next question कर लेते हैं सवाना घास के मैदान कहा है A. अफ्रीका में B. आस्ट्रेलिया में C. यूरोप में D. उतरी अमेरिका में और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है A. अफ्रीका में ठीक है दोस्तों Next question करने से पहले आपसे एक request है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आये है तो वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करे Next question कर लेते हैं सामान्य निर्वाः प्रिशी श्री लंका में किस नाम से जानी जाती है A. कोनुको B. हुमा C. मिलपा D. चेनना और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है D. चेनना D. भारत और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है B. नार्वे Next question कर लेते हैं एशिया का सबसे बड़ा लौह इस पात उत्पादक देश कौन सा है A. भारत B. जापान C. इंडोनेशिया D. चीन और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसर है D. चीन ठीक है दोस्तों आज के सेशन में बस इतना ही यदी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करे धन्यवाद